आपका नाम बता ले मेरा नाम राम नाराण कुररिया मैं अखिल भारती किसान सवा का मत्र प्रदेश का राज अध्यत और यह अपने किसान बाई है उनको अभी तक इस कानून के बारे हम पता नहीं है डीटेल में आप जरा इनको डीटेल में समझाईए यह जो किसानों का जो अंधोनन चल रहा है जिसमें 500 ज्यादा किसान संथन हैं इनका मुख मांग यह है कि केंडर सरकार के द्वारा इस देस का किसान इस डेस का खेत और हमारे देस की आजादी को बरबात करने के लिए अडानियंबानी के पक्ष में केंडर सरकार यह तीनोगा पहला बिंदु जो है जिसको ये कहते है क्रसी ओपज व्यापार वड़ज अधनियम 2020 इस कानून का आस्य ये है कि हमारे देश के अंदर जो मंडी बिवस्ता थी मंडी बिवस्ता को चौपट करने के लिए सरकार सरकारी मंडीयों के समनांतर प्राइवेट मंडीयों को खाध्य किसानों के समर्थन मूर् पे खरीदने की कहीं किसी तरह की गารंटी नहीं है और इसका आजसे हुआ कि अधनी उम्बानी जैसे जो बिया पारी और अध्यों के घराने जो हैं ये मनमानी दरों पे किसानों की फतलों को खरीदेंगे, सस्ती दरों पे खरीदेंगे, अपनी गुदामों के अंदर जाम करेंगे और उसके बाद जब किसानों के घरों से फतले खतम हो जाएंगे, उसके बाद बाद बजार में मन्चाही कीमतों पे इसको बेचेंगे दूसरा कानून जो है जिस कानून का इनने नाम दिया है मूल्यों का अस्वासन क्रसी सिवा ससक्तिकरों सरक्षन इस कानून का आसर ये है कि हमारे देश के अंदर जो किसान है और किसानों का देशी और बिदेशी जो कमपनिया है अडानी, अमबानी, किलोसकर, टाटा, विडला, डालमिया, चरतराम, भरतराम, किलोसकर जैसे जो देसी और बिदेसी कमपनिया जो है ये बिदेसी देसी कमपनिया किसानों के साथ 10 साल का अनुबंध करेंगी और अनवंद होने के बाद कमपनी तै करेंगी कि हमारे खेत में कौन सा बीज बोया जाएगा बीज के साथ ये तै करेंगे कि बीज के साथ कौन सा खाट डालना है कौन सी कीट ना सक दबा डालना है और उसके बाद किसान अपने खेत में बीज बोने के लिए स्वतंत्र नहीं होगा दूसरा खत्रा जो इस कानून में है उखत्रा ये है कि किसानों का कंपनियों के साजी अनबंद होगा मूली के सवाल को ले करके अगर बजार में अनबंद से जादा अगर कीमत है उसका लाफ किसानों को नहीं मिलेगा अगर अनुबंद के अधार पे बजार में कीमत अगर गिर गई तो कमपनी गिरी हुई कीमत पे किसानों से किसानों का भुकतान करेगी अगर मालो किसान अपने खेतों में जो फ़सल पैदा किया कभी प्राक्ते कापदा आ गई, ओला पढ़ गया, पाला पढ़ गया, कल यती वर्सा हो गई अगर फसल में कोई आनसिक छती गुडवत्ता के सवाल पर कमपनी हमारे माल को रिजेक्ट कर सकती है खरीदने के लिए कमपनी बात धिन नहीं होगी इसमें सबसे खतरनाग पहलू जो है पहलू ये है कि अगर हमारा कमपनी हमारा अनाज नहीं खरीद रही है रिजेक्ट कर रही है, अगर किसान दुबारा उस अनाज को दूसरों को अगर बेचना चाहे तो इस कानून में प्रावधान है कि आप इस समझावते का उलंगन करके दूसरे को आप नहीं बेच सकते हैं इस कानून में सबसे खतरनाग पहलू जो है कि ये नियालीन प्रक्रिया से बाहर कर दिया गया है SDM कलेक्टर जो है इसका निराकर्ण करेगा केंदर सरकार का प्रतिनी निराकर्ण करेगा कमपनी और किसानों के बीच में अगर कहीं पे कोई बिवाद होता है तो इस में हाई कोट सुप्रीम कोट जाने के किसानों को अधिकार नहीं दिये गए हैं और हम और आप ये जानते हैं कि SDM कलेक्टर जो है ये राज जो सकेंदर सरकार के प्रतिनीदी होंगे कमपनी के बड़े बड़े बखील पैरवी करेंगे और किसान के पास इतनी ताकत नहीं यतना पैसा नहीं है कि उन बखीलों का मुकाबला कर सक है और आखरी में किसान के खिलाप ही फैसला होगा इसलिए ये कानून ठेका खेती बाला जो कानून है खतानाक कानून है इस कानून से हमारे देश की खाद्यान सुरक्षा खत्रे में पड़ेगी हमारे कमपनियों को अगर ये लगता है कि दुनिया के देशों में कौन सी चीज की जरूरत है अगर उनको लगता है कि रतन जोत पैदा करना है उनको लगता है मस्रूम की खेती करना है तो आज हमारे देश का खिसार अपने खेतों में जो धान पैदा कर रहा है यहूं पैदा कर रहा है कमपनी उनको मजबूर करेंगी रतन जोत और मस्रूम की खेती करने के लिए क्योंकि बीज ओ देंगी हम लोगों ने देखा हिंदोस्तान के जब इस्ट इंडिया कंपनी का कबजा था ये जो बंगाल था जब हिंदोस्तान और पाकिस्तान नहीं बना था बंगला देश नहीं बना था उस समय इस्ट इंडिया कंपनी ने वहां के किसानों को बाद किया था नील ख खेती किसानों ने की जमीने उनकी बंजर हुई उर्वाद सक्ति खतम हुई और हमारे देश में अजादी के पहले एक करोड से जादा हिंदुस्तान का नागरिक मारा गया था भूब की बज़े से तीसरा कानून जो है तीसरा कानून का नाम यह है कि अत्नी अवस्यक वस्तवधनियम 2020 संसोधन कर दिया इस कभी तक हमारे देश का जो कानून था उस कानून में प्रावधान यह था कि हमारे देश का व्यापारी हमारे देश का ओद्यों के घराना एक सीमा से जादा अपनी वस्तुगो अधिक समय तक जाम नहीं कर सकता था इसमें एक कानून बना हुआ था अब सरकार ने फैसला किया है हिंदुस्तान के खेत में जो हम पैदा करते हैं गेहूं चना अलसी मसूर बटरी दलहन तिलहन सक्कर और सबजी और फल इनको अवस्यक वस्तुव धनियम की के यदा कर दो बज़ार के अंदर हाणा अकार मत जाए रोटी के लिए जनता तरसने लगेगी उसके बाद यह मंचाई ही कीमतों पए कुदाम के माल को बाहर निकालेंगे और मन्चाही कीमतों पर हमारे देश के अंदर जमा खोरी मुनाफ़ा खोरी बढ़ेगी इसलिए ये कानून हिंदोस्तान के किसानों के भर पक्ष में नहीं है ये कानून इस देश की जंता के पक्ष में भी नहीं है जंता के पक्ष में से साफ से नहीं है कि खेत क अनुबंद कम्पनी के साथ होगा हमारे खेतों में जो पैदावारी होगी वो गोदामों के अंदर चली जाएगी उसके बार हमारे देश का जो पूंजी पती है अगर उसको लगता है कि दुनिया के अंदर खलानी चीज की जरूरत है तो हिंदुस्तान की जनता को देने की कट पैदा होगा ये इस कानून की बज़े से हिंदुस्तान की जो अबादी है चालिस परसेंट लोग जो रासन की दुकानों से दो रुपई या पांच रुपई या के लोगा जो अनाज लेते हैं जब सरकार खरीदी नहीं करेगी सार्जनिक रासन प्रणाली की दुकाने बंद हो जाएंगी एफसी आई की गुदा में बंद हो जाएंगी बेर हाउस बंद हो जाएंगे और ये जो कानून है ये कानून हिंदुस्तान की सरकार ने अडानियम बानी जैसे जो पूंजी पती है अमेरिका जैसे जो समराजवाद है उनके धवाव में आकर के हिंदुस सरकार इन कानूनों को वापस ले जब तक एक कानून वापस नहीं होंगे हिंदुस्तान का किसान अपनी ऐसा अंदोलन को आगे बढ़ाता रहेगा हमारी सर्व्य ही मांग है सरकार यह कह रही है कि हम संसोधन करने के लिए तैयार हैं हमको और आपको मालूम है कि हमारे देश- संद्र समिधान बनने के बाद कितने संसोधन नहीं हो गए अगर एक कानून बन गया कानून में ने मालूग गरंटी भी लेकिन जब चाहेगी सरकार उन में संसोधन कर सकती है इसलिए सर्व एक ही रास्ता है हिंदुस्तान की किसानों को मौस्त अगर बचाना है देश की अपनी सहादत दी है वो भी किसी के बाप है वो भी किसी के पती है किसी के भाई है किसी के सौहाग है यह मोदी सरकार जिंदरन्द मोदी की सरकार तीस किसानों की सहादत के नाम पर एक सब्द बोलने के लिए तयार नहीं है ऐसी सरकार को हिंदुस्तान की सत्ता में रहने का क भाईयों जिस पर जिसी किसान भाई को यह चीज का जो मालूम नहीं है कि तीन कानून क्या है वो समझ ले और इस वीडियो को शेयर करें ज्यादा से ज्यादा किसानों को समझ में आए जै जवान जै किसान गाराई त माई लाइव तह भाई